क्या आप भी बनाना चाहते हैं फूली फूली पुरण पोली? तो आइए बनाते हैं। तो देखिए, हमने एक कप चना दाल लिया है, उसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया है दो से तीन बार और दो घंटे के लिए भिगो दिया था। तो देखिए, भीगने के बाद हमने इसका पानी सारा निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक कुकर लेंगे और उसमें सारी चना दाल को डाल देंगे। तो देखिए, ये पुरण पोली बनाने के लिए हमें कुछ टिप्स और ट्रिक्स फॉलो करनी पड़ती है। अगर वो हमने फॉलो नहीं किया तो हमारी पुरण पोली अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए, अब इस एक कप चना दाल में हम क्या करेंगे, चार से पाँच कप जो है पानी ऐड करेंगे। चार से कप पाँच कप पानी हमने इसलिए ऐड किया है क्योंकि इससे जो पानी बचेगा हम उसको हम कटाची आमटी के लिए यूज़ करेंगे। अगर आपको वो नहीं बनानी है तो आप थोड़ा पानी डालकर भी इसे बॉईल कर सकते हैं। हमें दाल को अच्छे से पकाना है। अब इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और दाल में अगर पानी अलग से रह जाए और दाल हमारी अच्छी अलग से पक जाए तो उसमें हम एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। आप ऑयल सरसों का तेल भी डाल सकते हैं या जो भी आप ऑयल खाना पसंद करें या घी भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए, हमने एक चम्मच डाल दिया है। अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसे दो से तीन विसल आने तक पका लेंगे। दाल हमारी गलनी चाहिए अच्छे से। दाल अगर हमारी नहीं गली तो वो बिल्कुल भी अच्छा पूरन नहीं बनेगा, क्योंकि गुड़ में दाल पकती नहीं है। बाद में गुड़ हमें इसमें डालना है, तो इसलिए आप इस बात का भी ध्यान रखें। अब देखिए, अब हम जब तक दाल हमारी बॉईल हो रही है तब तक हम इसका डो तैयार कर लेते हैं। अब इसमें हमने डेढ़ कप लिया है गेहूं का आटा। हम डेढ़ कप ले रहे हैं, मैं कटोरी का मेज़रमेंट दिखा रही हूँ, लेकिन डेढ़ कप है ये पूरा अंदाजे से, और आधा कप है मैदा इसमें। तो देखिए, डो बनाने के लिए जो पुरण पोली में है सारी चीज़ें मेज़रमेंट बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, तभी हमारी पुरण पोली अच्छी बनेगी, अदरवाइज़ वो पुरण पोली सारी ख़राब हो जाएगी। तो देखिए, हम कई लोग, काफ़ी लोग क्या करते हैं, इसमें आधा मैदा और आधा आटा डालते हैं, लेकिन आप जैसा चाहे वैसे बना सकते हैं। मैदा इसमें ज़रूरी है। तो देखिए, अब इसमें थोड़ी हल्दी डाली है हमने और पिंच ऑफ नमक डाला है। और इसमें हमें सॉफ्ट डो तैयार करना है, टाइट डो बिल्कुल तैयार नहीं करना है इसका, बिल्कुल सॉफ्ट डो बनाकर हम तैयार करेंगे। तो देखिए, अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और एक इसका सॉफ्ट सा डो बना लेते हैं। देखिए, इसे हमें बहुत ही मथना है अच्छे से, इसमें काफ़ी लोच लगता है जब भी ये हमारी जो पुरण पोली है बहुत अच्छे से बनती है। इसे हमें इतने अच्छे से मथना है कि इसे मथने में हमें दो से तीन मिनट अच्छे से लगेंगे। हमें खूब इसमें लोच लगाना है, इसे खींच खींच कर अच्छे से दबा दबा कर बनाना है। और बीच में हम ऑयल हल्का सा डालेंगे एक चम्मच, और फिर इसे फिर से खूब मथेंगे। और जब ये अच्छे से मथ जाए, अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार हो जाए, तब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा ऊपर से ऑयल लगा देंगे ताकि पपड़ी ना आए। और कोई भी गीला कॉटन का कपड़ा इस पर ढक कर रख देंगे। और एक साइड हम इसे एक से डेढ़ घंटे के लिए बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे, इसे एक घंटा तो आप कम से कम रखें साइड में। आप देखिए, दाल हमारी बन चुकी है अच्छे से। अब हम पूरन तैयार कर लेते हैं।
डो हमने तैयार कर लिया है और अब हम क्या करेंगे, इस पानी को एक अलग कंटेनर में निकाल लेंगे। अच्छे से हमें इसे निकाल लेना है। दाल का पानी बिल्कुल ड्राई कर लेना है हमें, इसमें बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, दाल में जो पानी है बिल्कुल भी ना रहे। अब ये देखिए सारी दाल हम इसमें छलनी में छान लेंगे और ये जो पानी है इसकी हम कटाची आमटी बनाएंगे बाद में। इसकी वीडियो मैं आपके साथ अभी शेयर नहीं कर सकती क्योंकि वीडियो हमारी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कटाची आमटी बनाना सिखाऊंगी। तो देखिए अब हम इसे रख देते हैं साइड में। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। तो देखिए हमने पैन ले लिया है। पैन में अब हमें क्या करना है, वो जो दाल हमने छानी थी अच्छे से इसका पानी ड्राई कर लेना है बिल्कुल हमें। और अब ये इसमें कंटेनर में डालकर एक मैशर से हमें अच्छे से मैश कर लेना है। इसे बिल्कुल अच्छे से मैश करना है हमें, बिल्कुल भी इसमें जो है दाल खड़ी नहीं रहनी चाहिए, अदरवाइज़ वो जो दाल है सारी पूरन में जब हम स्टफिंग करेंगे तो जो है फटी ना बने हमारी पुरण पोली, इसलिए हमें ये नहीं करना है, हमें इसे अच्छे से मैश करना है तो ताकि हमारी जो हम रोटी बनाए पुरण पोली बनाए वो फटे नहीं। तो देखिए अब ये हमने अच्छे से मैश कर ली है। अब इसमें एक कप चना दाल में हमें एक कप ही गुड़ डालना है और गुड़ को भी हमने बारीक कर लिया है। और अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब देखिए गुड़ है ना जो हमारा एक बार बिल्कुल पतला हो जाएगा, दाल भी पतली हो जाएगी, तो आप घबराइए नहीं। इसे कंटिन्यूसली हमें तीन से चार मिनट तक चलाना है और इसे पूरा बनाने में हमें चार से पाँच मिनट लगभग लगेगी जब तक ये अच्छे से ठीक होगा पूरन बनने के लिए। तो देखिए अब इसमें हम डाल देते हैं जायफल और इलायची का पाउडर। ये डालना बहुत ज़रूरी है इसके अंदर, इसके अंदर ये डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसे हम चलाकर एकदम टाइट कर लेंगे। पूरन हमारा कितना टाइट होना चाहिए या कितना थिक होना चाहिए, इससे हमें ये पता करने के लिए हमें क्या करेंगे, एक स्पून लेंगे और पूरन में इस तरह से खड़ा कर कर देख लेंगे हम। देखिए चम्मच हमारी अच्छे से खड़ी हो गई है, इसका मतलब पूरन हमारा तैयार हो गया है। तो देखिए पूरन हमारा बन चुका है और डो भी हमारा पोली के लिए रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक प्रोसेस और करना है जो कि बहुत ही ज़रूरी है। कई लोग क्या है बना लेते हैं इसको बिना छाने के लिए, बन तो जाएगी लेकिन वो जो अच्छा स्मूदी सा टेक्सचर आता है वो नहीं आएगा पुरण पोली में। तो आप इसे छाने ज़रूर, और छानते वक्त एक बात का ध्यान रखें, इसमें एक चम्मच घी या ऑयल आप ज़रूर डालें। तो देखिए अब हम इसे अच्छे से छान लेंगे। इसे भी छानने में हमें एक मिनट का समय लगेगा, लेकिन हमारा जो पूरन है बहुत ही स्मूदी सा बनकर बाहर आएगा, बिल्कुल भी उसमें लम्स नहीं रहेंगे। और थोड़ी बहुत दाल अगर हमारी नहीं पिसी होगी तो वो भी अच्छे से पिस जाएगी इसमें। अब देखिए जब पूरन हमारा इस तरह से डो तैयार होने लग जाए, अच्छा सा लड्डू बनने लग जाए, तो इसका मतलब ये तैयार है। बिल्कुल परफेक्ट पूरन हमारा बनकर तैयार हुआ है। अब हम बनाते हैं पुरण पोली। तो देखिए पूरन भी हमारा तैयार हो गया है, डो भी हमारा अच्छे से बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, जिस पर हमें पुरण पोली बनाना है वो रख लेते हैं और अब डो को हम फिर से एक बार निकालेंगे और अच्छे से इसे लोच लगा लेंगे। हमें बिल्कुल अच्छे से हमें इसे फिर से लोच लगाना है ताकि जो है ये बिल्कुल फ्लफ़ी सा जो डो है वो बन जाए। तो देखिए अब ये बिल्कुल अच्छे से बन चुका है। अब हम इसकी लोई लेंगे। अब लोई बनाते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है। देखिए कुछ टिप्स और ट्रिक्स होते हैं जिससे पुरण पोली अच्छी बनती है। तो हमें बेल कर नहीं करना है, हमें उसे कटोरी की शेप में बनाना है और जो स्टफिंग भरेंगे उसको भी साथ साथ कटोरी की शेप देते रहना है। और बीच में थोड़ा सा या तो आप मैदा ले लीजिए या आप ऑयल ले लीजिए और फिर इसे हल्के हल्के हाथ से बेल लीजिए। ये देखिए अब ये बिल्कुल भी फटी नहीं है, हमने बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट बेली है। अब तवे को हमें ग्रीस करना है हल्का सा, इसी तरह सूखे तवे पे नहीं डालना है। एक चम्मच आधे चम्मच घी लेना है, उसको एक कॉटन के कपड़े से सारे तवे पे फैला लेना है। मैं लोहे का तवा ले रही हूँ, आप कोई भी नॉन स्टिक या जैसा भी आपको अच्छा लगे वैसा तवा ले सकते हैं, लेकिन लोहे के तवे पे ये ज़्यादा अच्छी बनती है। तो अब क्या करेंगे, हमने जो बेला है पुरण पोली को वो इस पर रख देंगे। अब ये देखिए ये हमारी हल्की हल्की फूलनी शुरू हो गई है। अब हम क्या करेंगे, जब ये पुरण पोली अच्छे से फूल जाएगी, ये देखिए फूल चुकी है और अब हम इसमें उतार लेंगे और दूसरी जो पुरण पोली है उसे भी डाल देंगे। अब ये देखिए ये भी कितने अच्छे से फूल चुकी है और इसमें दोनों साइड हम घी लगा लेंगे। आप घी या ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं। देखिए पुरण पोली हमारी बनकर तैयार है। मैंने इसे कटाची आमटी के साथ सर्व कर लिया है। आप भी बनाएं और खाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए बाय बाय।